भारत छोड़ो आंदोलन के 37 वी वर्ष गाठ पूरी होने पर बिहार के 633 सैनानियों को राश्ट्रपती ने सम्मानित किया सभी स्वतंत्रता सैनानियों ने 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन में अंग्रेजों के खिलाफ जंग लड़ी ऐसा ही एक स्वतंत्रता सैनानी है तारणी प्रसाद शहा कटी हार के नगर थाने के रहने वाले तारणी जब राश्ट्रपती से सम्मानित होकर घर वापस आए तो उनके घर में बधाई देने वालों का ताता लग गया कि मीला डूर जा बइसाल अधो रास्पती भावन जो गए रास्ट्वाटी भावन के वहाँ मारे बचल में कुर्टी खाड़ी रखी गई थी उस पर आकर मोडी ठीशे मेरे बचल में नवरे नमय स्कार टों चले गए उसके बाद राश्त्रपटी दो आट्मी का समानत किया ये खमारे भाए बगल बैटे बेठे हफ़ा के जान की मंदर उनका और एक मेरा दो आट्मी का राश्त्रपटी समानत किये वो चारर दिये जोला में तरके उसके बाद हम लो वाह ते पिता को मिला सम्मान तो बेटा भी खुशी सजूम उठा तारणी प्रसाद शाह को सम्माने थोने पर बेटे का कहना है कि उन्हें पिता की वज़ह से जो सम्मान मिला ऐसा पल सब के नसीब में नहीं होता वो खुद को खुश नसीब समस्ते हैं चन लगता फिर जीवन में दुबारा भूनके नहीं आएगा बहुत ही अच्छा लगा कि हमारे पिताजी के दुबारा हम लोगों को जो सम्मान मिला वहाँ ये मौका फिर दुबारा नहीं होता हम तो यहीं चाहें कि लोग अच्छा काम करें देश के हित में काम करें जो आने वाले समय में और भी लोगों को मौका मिले कि ऐसा चनुन के जीवन में भी आए 111 वर्ष के तारणी प्रसाद शाह आजादी के उस दौर में अपनी योगदान को याद कर आज भी बेहत उत्साहित हो उटते हैं राश्ट्रपती से मिले सम्मान ने उन्हें एक नई पहचान देदी है बतादे के बेहार के 600 तंतरता सैनानियों को राश्ट्रपती ने सम्मानित किया है पंजाब के इसरी के लिए का टिहार से रितेश रंजन खिरबोर